Hello and welcome to Amy Crazy Tadka. मेरा नाम है अमृता। तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ top load automatic washing machine में कैसे मैनुअली पानी डाला जाता है। बिना टैप को यूज करें हम मैनुअली इसमें पानी डाल सकते हैं, चाहे आप पाइप यूज करें चाहे आप बकेट यूज करें। तो ऐसे मैनुअली पानी डाल के हम मशीन को ऑपरेट करने वाले दोस्तों। आप सभी का जो है बहुत सारा मुझे कमेंट आया था कि कैसे मैनुअली ऑपरेट करते हैं मशीन को, एज इन कैसे पानी मैनुअली डालते हैं मशीन में, वो हमें बताइए। तो आज फाइनली मैं वो वीडियो लेकर आई हूँ दोस्तों। इसमें आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिलेगी, प्रॉपर गाइडेंस मिलेगा कि कैसे हमें हर एक चीज़, हर एक छोटी छोटी चीज़ मैं आपके साथ में इसमें शेयर करने वाली हूँ कि क्या हमें चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, कैसे मैनुअली, बहुत ही सिंपल है, आसान तरीका बताऊंगी इसमें। और YouTube पे आपको ये बिल्कुल भी देखने के लिए नहीं मिलेगा कि प्रॉपर तरीका किसी ने भी YouTube पे नहीं बताया कि कैसे इसको करना चाहिए। इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। जैसे घर में पानी की दिक्कत है, टाइम से पानी नहीं आता, तो आप ये तरीका यूज कर सकते हैं मशीन को ऑपरेट करने के लिए। दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, उससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों अब इस मशीन में मैं मैनुअली कपड़े धोने वाली हूँ। उसके लिए मैंने जो भी कपड़े मुझे धुलने थे वो मैंने डाल दिए यहाँ पे। तो मशीन में पानी भरने के लिए मैं टैप का इस्तेमाल नहीं करने वाली हूँ, इसलिए मैंने टैप को बंद कर दिया है और मैंने डिटर्जेंट भी इसमें ऐड कर दिया है। तो मेरे पास जो मशीन है दोस्तों वो है सैमसंग की वूबल टेक्नोलॉजी वाली मशीन। आप लोगों में से कई लोगों ने इस मशीन को परचेज़ भी किया है, तो मुझे खुशी है उस बात की। तो आप लोगों में से कई लोगों ने मुझे इस वीडियो के लिए रिक्वेस्ट की थी और इसीलिए मैं इस वीडियो को लेकर आई हूँ। तो मैं जो पानी भर रही हूँ दोस्तों वो पाइप से भर रही हूँ। आप चाहे तो बकेट से भी इसमें पानी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो मैं यहाँ पे पाइप से पानी डाल रही हूँ। तो इस washing machine में पानी भरना शुरू हो गया है। जितने भी कपड़े आप डालें दोस्तों उसके ऊपर के लेवल तक आपको पानी भरना है इसमें। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि देखिए मैंने यहाँ पे मशीन को अभी तक ऑन नहीं किया है, बिल्कुल भी पावर भी ऑन नहीं किया है। मैं बस पानी भरने के बाद में मशीन को ऑन करूँगी। तो पूरा स्टेप आप अच्छे से देख लीजिए। तो जैसे कि मैंने डिटर्जेंट उस बॉक्स में डाला है, तो जैसे कि हम टैप से पानी लेते हैं नल से, तो डायरेक्टली टैप का जो पानी है वहाँ से आकर के फिर नीचे आता है। तो जबकि अब अभी हम मैनुअली पानी डाल रहे हैं तो हमें वहाँ पे पानी डालना ज़रूरी है, क्योंकि डिटर्जेंट जो है पानी में मिक्स होकर अच्छे से घुल जाता है और कपड़े साफ़ निकलते हैं। और इसीलिए मैं डिटर्जेंट के बॉक्स में ही पानी डाल रही हूँ। देखिए आप देख पा रहे होंगे डिटर्जेंट अच्छे से घुल रहा है पानी में। तो अब यहाँ पे पानी जो है कपड़ों के लेवल से ऊपर आ गया है। यहाँ पे पानी जो है पूरा लेवल तक भर चुका है मशीन में। तो अब मैं पाइप को निकाल दूंगी। पानी भरने के बाद हम मशीन के ढक्कन को बंद कर देंगे और मेन स्विच को ऑन कर देंगे। और मेन स्विच ऑन करने के बाद यहाँ पे पावर ऑन कर देंगे। तो मशीन को हमने स्टार्ट कर दिया है। उसके बाद जो मेरा जो साइकिल सेट है दोस्तों वो है क्विक वॉश पे, तो मैं इसी पे यहाँ पे मशीन को रखने वाली हूँ। आप चाहें तो साइकिल चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद फंक्शन में तीनों ही फंक्शन सिलेक्टेड है, वॉश, रिंस और स्पिन। उसके बाद हम मशीन को स्टार्ट कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने मशीन को स्टार्ट कर दिया।
और ये 32 मिनट्स ले रहा है पूरे कपड़े धो करके सुखाने के लिए। तो देखिए तुरंत यहाँ पे मशीन जो है स्टार्ट हो गई। तो जैसे कि आपने देखा हमें यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है, मैनुअली पानी भरने से भी मशीन जो है अच्छे से और स्मूथली चालू हो गई। तो इस प्रोसेस में आपको एक और चीज़ का ध्यान देना पड़ेगा दोस्तों। तो यहाँ पे डिटर्जेंट के साथ जो है कपड़े धुल रहे हैं, लेकिन उसके बाद में एक और बार पानी लेगी मशीन। तो वो पानी कब ऐड करना है, कैसे ऐड करना है, मैं आपको पूरा प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी अच्छे से मिल सके। तो अब मशीन को यहाँ पे हम चलने देते हैं, उसके बाद ये मशीन वापस से पानी लेगा, तब मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगी आगे का। तो मैं आपको बीच बीच में भी बताती रहूँगी। तो अब देखिए यहाँ पे 28 मिनट्स बाकी है साइकिल कंप्लीट होने के लिए। तो यहाँ पे देखिए 22 मिनट्स बचा है और अब रिंस का प्रोसेस चल रहा है। तो यहाँ पे ये पूरा पानी जो है वो निकाल देगा पहले का। तो इस प्रोसेस में पूरा पानी निकलने के बाद मशीन जो है कपड़ों को स्पिन करेगी एक बार। तो कपड़े स्पिन होना स्टार्ट हो गए हैं। तो ध्यान रहे दोस्तों, अभी हमारा साइकिल कंप्लीट नहीं हुआ, इसके बाद हमें फिर से पानी दोबारा भरना है। तो हमें इसमें साफ़ पानी डालना है, साफ़ पानी के साथ में फिर से दोबारा से ये सारे प्रोसेस होंगे। तो यहाँ पे मशीन ने अच्छी तरीके से स्पिन कर लिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें दोबारा से पानी भरेंगे। तो पानी भरने के लिए आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है दोस्तों, यहाँ पे पॉज करके ही ढक्कन को खोलना है। अगर आप पॉज करके नहीं खोलेंगे तो यहाँ पे एरर बताएगा डीसी का। तो चलिए मैं आपको बिना पॉज किए ही ओपन करके बताती हूँ। तो देखिए बिना पॉज किए अगर इसको ओपन किए तो आपको डीसी का एरर आएगा। तो हमें ये एरर नहीं चाहिए, तो हम क्या करेंगे, मशीन को पहले पॉज कर देंगे, ऑफ नहीं करेंगे, पावर ऑफ नहीं करेंगे, पॉज करेंगे। उसके बाद ढक्कन खोलेंगे तो कोई भी एरर आपको नहीं दिखेगा। और फिर हम इसमें दोबारा से पानी भरेंगे पाइप से। जैसे कि मैंने आपको बताया पहले कि आप बकेट से भी पानी भर सकते हो। तो पहली बारी हमने जितना पानी भरा था उतना दोबारा से वापस भरेंगे उतना ही पानी। तो यहाँ पे मैंने पूरा पानी भर दिया है लेवल फाइव तक, मतलब पूरा ऊपर तक पानी भर दिया है। अब हम यहाँ पे पाइप को निकाल देंगे। पानी भरने के बाद में हम ढक्कन को लगा देंगे। तो मैंने यहाँ पे पॉज किया था, अब मैं इसको स्टार्ट कर देती हूँ वापस से। तो मशीन जो है वो अभी स्टार्ट हो चुकी है। ये जो मेरी सैमसंग की मशीन है दोस्तों, काफ़ी इजी है ऑपरेशन में। इसका ऑपरेशन काफ़ी इजी है, कोई भी आसानी से ऑपरेट कर सकता है। तो लास्ट दो मिनट बचे हैं, दो मिनट बाद स्पिनिंग कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों आप इस मशीन को ख़रीदना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हो और हैवी डिस्काउंट्स में इसे आप खरीद सकते हैं। ये मशीन जो है पर्सनली मुझे बहुत ही अच्छी लगती है क्योंकि इसमें बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट ऑपरेशन नहीं है। क्योंकि ये मशीन जो है दोस्तों फुली ऑटोमेटिक में आपको बजट में मिलती है। जो लोग ये समझते हैं कि फुली Automatic machine का ऑपरेशन डिफ़िकल्ट होता है, तो जी नहीं दोस्तों, ये देखिए आपके सामने ही है, बहुत ही ईजी ऑपरेशन है। इनफैक्ट मैं बोलूँगी आपको कि सेमी Automatic washing machine से भी ईजी इसका ऑपरेशन है। तो यहाँ पे बस लास्ट वन मिनट बचा है, उसके बाद मशीन ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगी।
और मेरा अब तक का एक्सपीरियंस अगर मैं शेयर करूँगी दोस्तों तो मुझे इसमें अभी तक कोई दिक्कत नहीं हुई है। मैं काफ़ी टाइम से इस मशीन को यूज़ कर रही हूँ, काफ़ी स्मूथली और इनफैक्ट रोज़ यूज़ करती हूँ, बिल्कुल भी कोई परेशानी मुझे उसमें अभी तक देखने के लिए नहीं मिली है। और अगर आप ढूंढ रहे हैं कोई मशीन को, बजट वाली मशीन को, तो इस मशीन को मैं ज़रूर आपको रेकमेंड करना चाहूँगी। तो देखिए अब कपड़े जो हैं अच्छे से ड्राई हो चुके हैं। अभी पावर को ऑफ़ कर दूँगी, उसके बाद मेन स्विच को हम ऑफ़ कर देंगे। उसके बाद मैं आपको कपड़े दिखाती हूँ कि कितनी अच्छी तरीके से हमारे कपड़े धुले हैं और सूखे भी है पार्शली। तो देखा आपने दोस्तों कितनी आसानी से आप कपड़ों को इसमें धो सकते हैं, वो भी बिना टैप वाटर के।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? उम्मीद करती हूँ आपको सारे स्टेप्स डिटेल में समझ गए होंगे। अगर अभी भी आपको कोई भी दिक्कत है, कोई भी कंफ्यूजन है, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए, क्योंकि मैं एवरी संडे आपके सवालों का जवाब लेके आती रहती हूँ। मेरे चैनल पे दोस्तों आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहते हैं, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। Thank you so much for watching this video friends, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।